हाई दोस्तों सबका स्वागत है टेकेन वील्स में और आज हम एक वीडियो करने वाले टाटा पंच के उपर टाटा पंच बहुत ही प्रॉमिसिंग कार है और कार बोलने सच में स्यूवी बोलूंगा त्योंकि यह गाड़ी में सभी फीचर से जो एक स्यूवी में होनी कि जो डिजाइन लेंगविज है आपको सिमिलर दिख जाती है पंच अल्फा आर्केटेक्टर पे अधारिते जिस प्लाटफॉर्म पे अल्ट्रॉस भी बनी है और इसकी जो पोजिशनिंग है टाटा की टियागो एनरजी और नेक्सॉन के बेच रहेगी गाड़े बहुत ही हैच बैक लेने से अच्छा अगर आपको कुछ अच्छी घासी ऑफ रोडिंग पर्फॉर्मेंस मिल जाती तो जाहिर सी बाते लोग इसके तरफ चले जाते देखिया पर स्टाइलिश डियारेल आपको मिल जाती है इसमें इंडिकेटर डियारेल के अंदर इंबिल्ट नहीं onu black color कि हड्लैंस के बाद कर ने हैट 그것 कर आपको प्रोजेकट्र ही लोजन का सेट अप मिल जाता है प्रोजेकटर लोबीम के लिए हैलो ज़य है वह हाई वीम के लिए एक चोटी सी एइर विंट मिल जाए गहाएँ आपे कि एक क्रोम स्ट्रिफ यहां पर आपको दिखें ग्रिल पर जो बहुत ही बोल्ड बना देती है इस गाड़ी को बॉनिट पर भी आपको जो लाइन से पूरी तरह से गाड़ी को एक मस्किलर लुक दे देती है वाइपर्स अब कोई देख जिख जाते हैं या पर फ्रेम टाइप वाइपर सबको मिल जाएंगे मिरर्स की बात की जाए तो आपको टर्न इंडिकेटर्स मिलेंगे मिरर पर और यह एलेट्रिकली अजिस्टेबल और आटो फोल्ड मिरर्स है स्क्वेर वील आर्चस अबको मिल जाते हैं यहां पर 16 इंच की अलॉइज आपको मिल जाती है डोर हैंडर्स बहुती मजबूत है यहां पर रूफ रेल्स आपको यहां पर मिलेगी और डिवल टॉन रूफ है तो ओपर का जो बाग है वो ब्लैक मिलेगा कुछ वेरियंट्स में वाइट कलर का रूफ आपको मिल जाता है साइड की बॉड़ी लाइनिस इस तरह से डिजाइन किये कि गाड़ी को पूरी तरह से मस्क्यूलर लुक मिल जाए पीछे की डोर हैंडल इंटीग्रेटेड है सी पिलर पे और यह बेसिकली आपने देखा ही होगा शेवरोले बीट और मारतवी के स्विफ्ट में छोटीटी डिटेलिंग बहुत है इस गाड़ी में जो खास जेलिंग है अब यहाप यहाप देख से टेल लैम के अंदर एक टाटा की एक लोगो आपको आप दिख जाती है दो कट्स है कि बहुत ही खास डिटेलिंग आपको मिल जाती है पीछे का लुक बहुत लोगों को पसंद नहीं आया या कुछ लोगों को पसंद आया थोड़ा मिक्स रियक्शन है क्योंकि फ्रेंट के उतना मस्किलर नहीं है लोग बोल रहें बट यह सब जब रियल में देखते हो तो न नहीं मिलेगा कि अपर हम चलते हैं ड्राइवर साइड के तरफ कि यहाँ पर आपको कीलेस एंट्री मिल जाता है एक रिक्वेस्ट से रहां पर तो आप खोलते हैं डोर 90 डिग्री वाइड ओपनिंग डोर से जो आपको एल्ट्रॉस में भी मिली थी तो यह रगा 90 डिग्री ओपनिंग डोर्स बहुत ही वाइड ओपन है और सबसे खास बत है पडल लैंप आपको मिल जाता है जो बहुत ही मददकार है डार्क एरियास में जहां पर अंधेरा रहेगा वापर आपको दिख जाता है नीचे अगर कुछ है तो बहुत ही अच्छ नोड़ अट्रोस में बेन डिग्री ओपनिंग डोर्स है बट अल्ट्रोस की जो हाइड हो कम है बट पंच में मज़ा यह कि आप आराम से अंदर और भाहर निकाल सकते हो सेवन इंच की इन्फोटेंट सिस्टम मिल जाती है और इसमें बहुत सारी चीज़े जो यह अल्ट्र स्टेरिंग में लेफ्ट में घुमाता हो तो राइट साइड के जो फॉग लैंप दीरे-दीर बंद वही है और लेफ्ट साइड की फॉग लैंप चालू है तो इस गाड़ी में कॉर्णरींग फंक्शन दे रखिए फॉग लैंप के अंदर तो जिस तरफ आप स्टेरिंग म आफ रहना चाहिए इंफोटेंबन सिस्टम के बात करें सेवें इंच इंफोटेंबन सिस्टम है हार्मन की यह रही ओम पे जिसने आपका अपल कार प्ले वाट्री वर्ड्स रेडियो यूस्पी और वोइस कमांड्स मिल जाते हैं और यो सेटप है ब्लूटूट ओडियो है गया उसके यह इसके बाद ड्राइव नेक्स्ट में आपको अफिशेंसि त्र्ण्य बियूवियर यह सिम्ट चीजहें आपको मिल जाती है झाल कोisson सेट आप आपकर सकते हो दैवाइस ऊसपेर कर सकते हो फेवरेट्स में आप मन्च चाहे चीज़े जो है वह एड कर सकते हैं अ कि एसी का फैन जो है जब स्पीड में सेट करता हो तो आपको स्क्रीन पे दिख जाता है और टेंपरेचर भी जो जब wann set करते हो वह आपको दिख जाते हैं अभी में टेम्परेचर सेट कटाओ 20.5 पे सेट कर लिया उपर भी आपको दिख जाएगा फैन स्पीड और टेम्परेचर फिर यहाँ पर आपको पार्क असिस्ट कैमरा जो है वह आपको मिल जाएगी यहाँ पर क्लारिटी अच्छी खासी है पार्क असिस्ट रियर पार्किंग कैमरा की हूं। हूं पे चले जाता हूं यहाँ पर देख लेते हैं वेहिसी वेहिकल Article manufacturing मेधा की कई कुछ सेटिंग्स को मिल जाएगें दियरल हाँ यहाँ पे ओन ओफ कर एप रोडे कर सकते हो ऐप प्रोच लैबupa हूं एप्रोच लेंप जो है यह आप रिमोट की के द्वारा फॉलो मी होँपीचर जो वह एक्टिवेट कर सकते हो तो अगर आप एक बार हैड्लैंप आउन करते हो तो कितने देड़ तक रहना चाहिए वहापे सेटिंग कर सकते हो वॉल्यूम का सेटप याप कर सेथे आप की देमों मिल जाती है थीसान हपको मिल जाते है । कलायमेट करना थीम सेटकर सकते हो जैसे कि आप सेट कर सकते हो इसेkon recipro ेंप सेटकर सकते हो जब तो जब आप कीम चेंज करोगे तो वही तेंबरेचर कर वह सेट हो जाएगा आपकी एर कर्डिशन सिस्टम अभी जैन पर जो है यह जिंक लगाई है मैंने 18 डिगरी पर टेंपरेचर सेट है तो थीम चेंज हो गई है और टेंपरेचर आप देख सकते 18 पर सेट हो गई इंफो टेंटमेंट सिस्टम और इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर क सेट अगई है बहुत ही बड़िया फीचर है इंफो टेंटमेंट सिस्टम के अंदर और और फीचर ज़िए देख लेंगे शॉटकट्स है यह आपको मिल जाते हैं कि एसी के डिटेल्स देखे दोस्तों स्क्रीन साइज बड़ा होना जरूरी नहीं यह बस काम चलना चाहिए और यह सफिशेंट है देखा गया तो सब कोई अच्छी मिल सिस्टेम मिल जाती है आप यहां पर वॉल्यूम कि सेट अप कर सकते हैं बढ़ा सकते हैं कम कर सकते हैं टस्क्रीन के द्वारा पंच जैसे मैंने का का अलफा आधा रही थे और जिस पर इल्ट्रोस भी बनाए गई है और अल्ट्रोस को भी फाइव स्टार रेटिंग मिल जाती है मतलब यह सेफेस्ट टाटा की एक जिद हो गई है कि जो कार वो लांच करेंगे मैक्सिमम टू मैक्सिमम सेफ बनाए और यह सही बात है दोस्तों आजकल सेफटी का बहुत इंपोर्टन्स है और पंच में भी यह चीज़े और एक मज़िकी बात यह है कि एक्शुवी त्रेडबलो और पंच अगरा बात करेंगे सब फाइस्टार का रही है अल्ट्रोस एक स्कॉरिंग जो है पंच की हाइस्ट बनती है एक्शुवी त्रेडबल को मुकाबले और इससे अब अभी कह सकते है कि पंच जो है सेफेस्ट मतब एक्शुवी त्रेडबलो से भी सेफेस्ट है थो इतनी छोटी सी कार है बढ़ा एक अच्छा सेफर प्रोड़क्ट आपको लो डो एर MIL Swift 22 स्ट्रॉंग बॉड्री स्ट्रॉक्ट्टेरल लिए एर बैग्स के ऊपर नहीं सेफ्टी बॉडी स्ट्रॉं रहना चाहिए और वो पंच में है और दिख था बहुत सारे फीचर्स जो है पन्च हो हे चार वेरिंञ्ड इसमें व्योड्युक्ट कह पर सबूम बोलेंगे जिसका नाम है प्यूर प्यूर के अंदर जो बेस बहुत ही स्टाइलिश देख रहे है पंच और नो डाउट ये एक सक्सेस रहेगा कि इंडियन कार मार्केट में तो इस जो डीटेल्ड वीडियो है सब्सक्राइब हम बात में कर ही लेंगे बहुत ही कम टाइम मिलाता एक वीडियो बनाने के लिए तो इसलिए मैं ये वीडियो आपके सामने लेके आ रहा हूं कुछ इंपोर्टन फेचर लेके इसकी कलर्स जो है बहुत इस्ट्राइकिंग कलर्स है डिवल टोन कलर स्कीम भी आपको मिल जाता है अरको वीडियो पसंद आयो लाइक कीज़ शेर कीज़ शस्क्राइब कीज़ थैंक्स पर वाचिंग इस वीडियो फ्रम टेकन